रोजगार बनाम लाभार्थी, एक बहस ये भी देश में छिड़ी हुई है। विपक्ष का ये कहना है, कांग्रेस पार्टी जो अपना न्याय पत्र लेकर आई है कि 30 लाख नौकरियां देंगे, एक लाख हम शिक्षित युवाओं को देंगे, आपका फोकस लाभार्थियों पर रहता है। अब वो कह रहे हैं कि हम ज़्यादा अग्रेसिव, आक्रामक तरीके से बेरोजगारी के मुद्दे को डील कर रहे हैं, ये कांग्रेस का दावा है। बनाम बीजेपी, बनाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इस पर आपका क्या?
अगर वो इतने ईमानदार है, जहां उनकी सरकारें हैं वहां उनके मुंह पर ताला क्यों लग जाता है, वहां क्यों नहीं बोलते? दूसरा, अगर सरकार का रोजगार का जिम्मा है तो जैसे भारत सरकार का है वैसे राज्य सरकार का है, वैसा स्थानीय स्वराज संस्था का, सबका जिम्मा है। तो मेरे हिस्से में तो बहुत कम जिम्मेवारी आएगी। फिर भी आप अगर वादा पूरे करने की बात करेंगे, अभी अभी मेरे हिसाब से रोजगार के जो रिकॉर्ड आए हैं, शायद कल कल ही के स्कॉच ने स्कॉच ने एक रिपोर्ट दिया है, दस साल में जो माइक्रो फाइनेंस हुआ है, इस माइक्रो फाइनेंस के कारण जो रोजगार उपलब्ध हुआ है, क्या उसको आप रोजगार नहीं मानेंगे?
कल ही आए एक रिपोर्ट जी सर।
केंद्र की दस बारह जो योजना ऐसी है जिसके आधार पर उन्होंने एनालिसिस किया कि भाई एक घर बनता है तो कितने पर्सन आवर्स रोजगार मिलता होगा। पहले मैन आवर्स कहते थे, अब जेंडर न्यूट्रल दुनिया हो गई तो पर्सन आवर बोलते हैं। तो कहते हैं भी पाँच करोड़ पर्सन ईयरली उनका हुआ है, यानी अपने नौकरी जनरेट हुई है। पर हमारे देश में तो मुसीबत ये है कि रिक्रूटमेंट की प्रोसेस इतनी कठिन है कि एडवर्टाइजमेंट निकलेगा, डिपार्टमेंट मांगेगा, फाइनेंस, यानी उसकी प्रक्रिया किसी व्यक्ति तक पता चले कि नौकरी आने वाली है, उसके पहले एक साल लग जाता है। मैंने इसको इतना छोटा कर दिया है, आज ढाई तीन महीने में फाइनल हो जाता है कि अभी तुम्हारे आज नौकरी भर्ती करनी है, ढाई तीन महीने में पूरा करो प्रक्रिया। लेकिन रोजगार एक ऐसा विषय है कि जिसमें हाथ पैर है ही नहीं, बोल बोले जा सकते हो, कुछ भी बोले जा सकते हो।